लोकसभा चुनाव में बस 2 महीने बाकी हैं। ऐसे में कांग्रेस, बीजेपी, आप, इनेलो और जेजेपी नेता चुनावी मैदान में दंगल जीतने के लिए अपने सारे दांव पेंच लगाने को तैयार हैं, ताकि सामने वाले प्रतिद्वंदी को किसी भी सूरत में पटनी दे सके। लेकिन इन सभी पार्टियों में से एक पार्टी ऐसी भी है जिसका चुनाव निशान और क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा दोनों खतरे में है, और वो कोई और नहीं बल्कि चश्मे के निशान वाली इनेलो, या यूं कहें कि ताऊ देवीलाल की पार्टी है। नमस्कार, आप देख रहे हैं पंजाब केसरी टीवी, मैं हूं आरती जांगड़ा। हरियाणा की सियासत में एक दौर ऐसा भी था जब इनेलो की तूती बोलती थी। राज्य में सत्ता के सिंहासन पर विराजमान होने से लेकर देश के उप प्रधानमंत्री का सफर तय करने वाले चौधरी देवीलाल ने इनेलो की नींव रखी थी, जिसे उनके बेटे ओम प्रकाश चौटाला ने आगे बढ़ाया और हरियाणा के 5 बार मुख्यमंत्री बने। लेकिन किसी ने भी नहीं सोचा होगा कि कभी उसी पार्टी के सामने करो या मरो की स्थिति आ जाएगी। जी हाँ, दरअसल कभी हरियाणा की राजनीति की दिशा और दशा निर्धारित करने वाली इनेलो का वजूद ही आज खत्म होने की कगार पर है। आलम यह है कि चौधरी देवीलाल द्वारा लगाया गया ये पौधा आज सूखता जा रहा है। नौबत यहां तक आ गई है कि आज इंडियन नेशनल लोकदल का चुनाव चिन्ह चश्मा ही नहीं बल्कि स्टेट पार्टी का दर्जा भी खतरे में है। आज स्थिति यह है कि अगर इस बार लोकसभा और विधानसभा चुनावों में इनेलो का प्रदर्शन अच्छा नहीं हुआ तो पार्टी की क्षेत्रीय दल की मान्यता छिन जाएगी। ऐसे में Abhay सिंह चौटाला, जो इनेलो के महासचिव हैं, उनके सामने करो या मरो की स्थिति है, यानी पार्टी पर खतरे के बादल मंडरा रहे हैं। आइए समझाते हैं कि आखिर ऐसा क्यों, चलिए बताते हैं। साल 1987 जब पूर्व उप प्रधानमंत्री चौधरी देवीलाल ने पार्टी की नींव रखी और पार्टी का विस्तार हरियाणा के जन जन तक पहुंचाया। काफी सालों तक पार्टी ने चुनावों में अच्छा प्रदर्शन किया और करीब 15 सालों तक इनेलो सत्ता में भी काबिज रही। लेकिन गुजरते वक्त के साथ साल 2018 आया तो चौटाला परिवार टूटकर बिखर गया और दो फाड़ हुई इनेलो की कलह से एक नई पार्टी का जन्म हुआ, जिसका नाम रखा गया जननायक जनता पार्टी। परिवार बिखरने का नतीजा भी अगले ही साल यानी 2019 के चुनावों में देखने को मिला। लोकसभा और विधानसभा चुनाव हुए, लेकिन इनेलो को लोकसभा में 1.89% और विधानसभा में 2.44% ही वोट मिल पाए। लोकसभा में पार्टी अपना खाता भी नहीं खोल पाई, मतलब कोई भी सीट नहीं जीत पाई। वहीं विधानसभा में सिर्फ पार्टी के प्रधान महासचिव Abhay सिंह चौटाला अपनी ऐलनाबाद की ही सीट बचा पाए। ऐसे में अब की बार पार्टी को कम से कम 6% वोट नहीं मिले तो स्टेट पार्टी का दर्जा और चश्मे का चुनाव चिन्ह छीन सकता है। हालांकि पार्टी लोकसभा चुनाव में इस बार हैवीवेट प्रत्याशियों को चुनावी मैदान में उतार रही है। कुरुक्षेत्र से खुद Abhay सिंह चौटाला चुनाव लड़ रहे हैं, तो हिसार से सुनैना चौटाला पर दाव खेला है। चर्चाएं ये भी है कि इनेलो ओपी चौटाला को भी चुनावी रण में उतार सकती है, बशर्ते 10 साल की सजा को लेकर कोई कानूनी अड़चन ना सामने आए। बहरहाल इनेलो में उम्मीदवारों को लेकर गहन मंथन का दौर चल रहा है। अब बाकी सीटों पर इनेलो किन उम्मीदवारों के नामों की घोषणा करती है, ये देखना भी दिलचस्प होगा। चलिए एक बार इनेलो का सफर भी जान लेते हैं। साल 1998 में ताऊ देवीलाल के समय जन्मी इस पार्टी का इंडियन नेशनल लोकदल नाम पड़ा। साल 1999 में इसी नाम से लोकसभा चुनाव लड़ा। भाजपा के साथ गठबंधन किया और दोनों ने 5-5 सीटों पर चुनाव लड़ा और जीत भी दर्ज की। साल 2000 में विधानसभा चुनाव इनेलो ने भाजपा के साथ गठबंधन में लड़ा। इनेलो ने 62, भाजपा ने 29 उम्मीदवार उतारे, जिसमें से इनेलो ने 47 और भाजपा ने 6 सीटें जीती और ओम प्रकाश चौटाला पांचवी बार सीएम बने। लेकिन 2004 के चुनावों में भाजपा इनेलो का गठबंधन टूट गया। लोकसभा चुनाव में कांग्रेस ने 9 और भाजपा ने 1 सीट जीती। 2005 में विधानसभा चुनाव में इनेलो को सिर्फ 9 सीटों पर जीत मिली। उसके बाद 2009 के लोकसभा चुनाव में भी इनेलो कोई भी सीट नहीं जीत सकी, लेकिन विधानसभा चुनाव में 32 सीटों पर जीत हासिल की। इनमें एक सीट पर गठबंधन में अकाली दल का प्रत्याशी था। साल 2014 के लोकसभा चुनाव में इनेलो ने 2 सीट जीते और विधानसभा चुनाव में 19 सीटें जीती, लेकिन 2018 में इनेलो बिखर गई। ओम प्रकाश चौटाला के बड़े बेटे अजय चौटाला और उनके बेटों ने अलग होकर जननायक जनता पार्टी बना ली, जिसका नतीजा ये रहा कि 2019 के लोकसभा चुनाव में इनेलो को कोई भी सीट नहीं मिली और विधानसभा चुनाव में इनेलो की झोली में महज एक ही सीट आ सकी। और अब 2024 आ गया है, लोकसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। एक तरफ जहां पार्टी के अस्तित्व पर खतरा मंडरा रहा है, तो वहीं Abhay सिंह चौटाला के लिए ये चुनाव करो या मरो वाला बन गया है। हालांकि इनेलो अपनी पूरी ताकत झोंक रही है। अब देखना होगा कि इनेलो को इस लोकसभा चुनाव में इतना जनमत मिल पाता है कि वो अपना वजूद बचा सके, या फिर ये चुनाव ओपी चौटाला और अभय चौटाला के लिए इनेलो के बैनर तले आखिरी चुनाव होगा। आपको क्या लगता है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। शुक्रिया।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।